Hello everyone, this Sachin Rana here, welcome to my new video. इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं PX3, PX5 and साथ में हम लोग Kharasch Effect या Kharasch Effect या साथ में जिसको पेरोक्साइड इफेक्ट भी बोला जाता है, Anti-Markovnikov Rule भी बोला जाता है, वो हम इस वीडियो के अंदर पूरे तरीके से कवर अप करने वाले हैं, ठीक है। एंड साथ में पीवाईक्यूज भी JEE Main एवं Advanced के। सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं द Kharasch Effect या Kharasch Effect. मैं इसे पर्सनली Kharasch Effect बोलना पसंद करता हूँ, ठीक है, है तो प्रॉपर नाउन, ठीक है, तो आप जो भी यूज़ करना चाहो उसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो हेडिंग डाल लीजिए, जो आज का हमारा पहला टॉपिक रहेगा that is Kharasch Effect. इसी को हम लोग पेरोक्साइड इफेक्ट भी बोलते हैं। अब इसके पीछे का रीज़न क्या है वो भी आपको पता चलेगा जब मैं पढ़ाऊंगा। एंड साथ में इसको Anti-Markovnikov Rule भी बोला जाता है, Anti-Markovnikov Rule भी बोला जाता है, जैसे एनसीईआरटी में भी ये नाम यूज किया जाता है। ओके, स्टार्ट करें फिर इस टॉपिक के साथ। सबसे पहले इसको पेरोक्साइड इफेक्ट क्यों बोला जाता है वो हमें समझना पड़ेगा। अब जब भी कोई नई चीज़ आती है, कोई नया रूल आता है या कुछ ना कुछ होता है, तो वहाँ पे कुछ ना कुछ ऐसा हो रहा होगा लैब के अंदर जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे उससे बिल्कुल विपरीत हो जाए। जैसे यहाँ पे अगर मैं आपको एग्जाम्पल दूँ तो फॉर एग्जाम्पल जो साइंटिस्ट थे उन्होंने इस कंपाउंड को लिया और जैसे कि मैंने आपको एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन में पढ़ाया है ना, HBr, जब आप HBr के साथ reaction करवाते हो तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा। लेकिन फिर साइंटिस्ट ने क्या किया, साइंटिस्ट ने यहाँ पे HBr तो लिया लेकिन साथ में एक पेरोक्साइड भी ले लिया। तो let me से some peroxide R2O2, H2O2 etcetera. तो वहां पे साइंटिस्ट ने ये देखा कि जहां पे हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वहां पे हमें हैलोजनेशन नहीं मिल रहा है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि ऑब्वियस सी बात है कि जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं उससे कुछ ना कुछ अलग हो रहा है, एंड वो अलग पेरोक्साइड की प्रेजेंस में हो रहा था, जैसे mechanism में भी देखेंगे, इसलिए हम इसको पेरोक्साइड इफेक्ट बोल रहे थे। आ रहा है समझ? अब अगर मैं इसकी बात करूं, इस कंपाउंड की जो यहां पे बना है, ये मैंने आपको कहां पढ़ाया था, electrophilic addition on alkenes, aliphatic hydrocarbons. तो ये जो mechanism होता है वो एक आयोनिक mechanism होता है। कौन सा mechanism होता है? Ionic mechanism. आयोनिक बोलने का मतलब क्या है कि H प्लस अटैक करता है, कार्बोकैटायन बनता है, फिर Br माइनस आता है, वो हमला करता है, तो ये प्रोडक्ट बनता है। इसी को हम मार्कोनिकॉफ एडिशन भी बोल रहे थे, जैसे एनसीईआरटी में बोला भी जाता है।
मैं पर्सनली मार्कोनिकॉफ, Anti-Markovnikov शब्द यूज नहीं करता हूं, बिकॉज इससे फिर लोग जनरलाइज करने लग पड़ते हैं, फिर आप अटक जाओगे अच्छे क्वेश्चंस में। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे एक्चुअल में रेडिकल mechanism फॉलो किया जाता है। अब मैं एक स्टेटमेंट देता हूं जो आपके पास पूरी ऑर्गेनिक के लिए ट्रू है। ऑर्गेनिक में जब भी आपको पेरोक्साइड दिखे, ठीक है, इवन जब हम जाएंगे पॉलीमर चैप्टर में तब भी आपको दिखेगा। तो ऑर्गेनिक में आप बोल सकते हो कि 98 से 99% रिएक्शंस जिसमें पेरोक्साइड इन्वॉल्व होता है वो आपके पास रेडिकल mechanism के द्वारा प्रोसीड करते हैं, वो आपके पास रेडिकल mechanism के द्वारा प्रोसीड करते हैं, ठीक है। एंड साथ में ये Anti-Markovnikov एडिशन भी हो जाएगा। ये कैसे होगा ये अभी हम पता करेंगे, लेकिन आपको समरी समझ आ रही है, ये आपके पास इसकी समरी इन्वॉल्व होती है, ठीक है। अब आगे बढ़ने से पहले कुछ एग्जाम्पल्स मैं यहाँ पे आपको बताना चाहता हूँ पेरोक्साइड के। तो पेरोक्साइड के एग्जाम्पल्स क्या-क्या होते हैं? एग्जाम्पल जैसे H2O2, the most common hydrogen peroxide, medicinal भी इसका यूज होता है। साथ में R2O2, R2O2, R कुछ भी हो सकता है। एंड जो पॉलीमराइजेशन के टाइम पे हम यूज करते हैं मोस्ट कॉमन वो है ये, दैट इज बेंजोइल, ठीक है, बेंजीन वाला जो है, बिकॉज रेडिकल थोड़ा सा और ज्यादा हमारे पास स्टेबल बनता है, ठीक है, रेडिकल थोड़ा सा और ज्यादा हमारे पास स्टेबल बनता है। तो ये वाला जो पेरोक्साइड है, ये जब हम पॉलीमर चैप्टर पे जाएंगे तब आप इसको देखोगे, इसको हम लोग बेंजोइल पेरोक्साइड भी बोलते हैं। ऑल्दो सभी पेरोक्साइड्स का काम सेम रहता है, लेकिन यहां पे हम लोग ये सब यूज करते हैं। अब आपको समझ आ रहा है कि पेरोक्साइड क्यों यूज किया जा रहा है, बिकॉज क्या two P two P lone pair repulsion. आप कोई भी पेरोक्साइड उठा लो, जैसे फॉर एग्जांपल ये भी उठा लो, two P two P lone pair repulsion, यहां पे भी आपके पास two P two P lone pair repulsion, same चीज एच टू ओ टू में भी हो रही होगी। इसलिए peroxide highly unstable, hence more reactive compounds बनके आ जाते हैं, ठीक है। ये तो आप सभी को समझ आ रहा होगा। तो बेसिकली पेरोक्साइड का काम क्या होता है, पेरोक्साइड हमारे पास ऑर्गेनिक के अंदर रेडिकल जनरेटर बनता है। क्या बनता है मेरे भाई? रेडिकल जनरेटर बनता है, रेडिकल जनरेटर, ठीक है, मतलब रेडिकल को इनिशिएट करता है। एंड जिस reaction में रेडिकल इनिशिएट होगा वो शुरू से लेकर अंत तक रेडिकल के द्वारा ही चलेगा, ठीक है। अब इसके mechanism के ऊपर आते हैं। सबसे पहले इस पेज को लिख लीजिए आप, पॉज करके इस पेज के ऊपर लिख लीजिए। अब mechanism स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ चीजें आपको बताना चाहता हूं। सबसे पहला डाउट जो लोगों को आ रहा होगा इस पिछले पेज को देख के कि भाई साहब रेडिकल के टाइम पे तो हमारे पास एच म्यू होता था, मतलब हेलोजिनेशन फोटो केमिकल की उसकी प्रेजेंस में होना चाहिए, लाइट की प्रेजेंस में होना चाहिए। तो यहाँ पे ऐसा क्यों नहीं हो रहा है? बिल्कुल सही डाउट अगर आपको आया है, यहाँ पे भी लाइट प्रेजेंट है मेरे भाई, यहाँ पे भी लाइट प्रेजेंट है, लेकिन आपको एक चीज समझनी पड़ेगी कि जेई लेवल पे, ठीक है, जेई लेवल पे क्या दिक्कत है, जेई लेवल पे अगर आप एरो पे सब कुछ नहीं लिखा होता है, आपको क्या लगता है इतनी सी कंडीशन में reaction हो जाता है रियल लाइफ में? सोचो रियल लाइफ में जैसे आप एक्सपेरिमेंट कर रहे हो, वहां पे टेम्परेचर का इफेक्ट होता है, लाइट का भी इफेक्ट होता है। जैसे अभी haloform का एग्जांपल ले लीजिए जो पिछली क्लास में बताया गया था, डार्क बॉटल में स्टोर नहीं करोगे तो वहां पे अलग से reaction होने लग पड़ेंगे, तो इवन लाइट तक का इफेक्ट पड़ता है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है जेई लेवल पे उतना बताने की जरूरत नहीं पड़ती है, because आप केमिस्ट्री की डिग्री थोड़ी लेने जा रहे हो, आप बस एक एग्जामिनेशन फोड़ने जा रहे हो, तो वहां पे इतने से भी काम चल जाता है। एंड एक्सपेक्ट किया जाता है कि अगर आपको रेडिकल दिया हो तो वहां पे वो चीज आपको खुद से समझ आनी चाहिए कि कैसे reaction प्रोसीड करेगा। समझ आ रहा है? तो यहाँ पे एक्चुअल में एच म्यू इन्वॉल्व होता है लेकिन लिखा नहीं होता, ठीक है, हर इंफॉर्मेशन नहीं दी होती है, वो बस आपको परऑक्साइड को देख के जज करना पड़ेगा, ठीक है। ये बेसिक चीज समझ आ रही है। अब इसके mechanism पे आते हैं। अब लिखना मत इस पेज को, पहले समझ लो। किसी भी रेडिकल reaction को मैं लूं पूरी दुनिया में, वो हमेशा तीन चीजों में प्रोसीड करता है, इनिशिएशन, प्रोपगेशन एवं टर्मिनेशन। जैसे एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन्स में भी आपको बताया था, ठीक है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इनिशिएशन स्टेप के साथ, जहां पे हमें रेडिकल जनरेट करना स्टार्ट करना पड़ेगा। तो वहां पे हमने आर टू ओ टू ले लिया। लाइट की प्रेजेंस में, लाइट की प्रेजेंस में reaction हो जाएगा, तो क्या बनेगा, रेडिकल बनेगा। तो आर ओ रेडिकल बन के आ जाएगा। समझ आ रहा है क्यों बन रहा है ये? Because ये अनस्टेबल है, two P two P lone pair repulsion है, इसलिए वो भयंकर अनस्टेबल है, ठीक है। जैसे और भी कंडीशंस होती है, जैसे मैंने टेम्परेचर का एग्जांपल लिया ना, तो यहाँ पे आपके पास 40 से 45 डिग्री सेल्सियस में, मतलब जैसे कुछ स्टेट्स का तो ये रूम टेम्परेचर भी हो सकता है, तो वहां पे आपके पास ये reaction हो जाता है, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे आर ओ रेडिकल बना, फिर वो किसी और के पास जाएगा रेडिकल बनाने के लिए, और वो कोई और क्या है, वो हमारे पास है एच बी आर। क्या है? एच बी आर। तो एच बी आर ले लीजिए, एच बी आर या एच एक्स। वैसे थोड़े टाइम में आपको पता चलेगा कि एच एक्स सिर्फ एच बी आर हो सकता है इस केस में। अब एक चीज समझना जो मैंने आपको बताया भी था एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन्स के टाइम पे, एच रेडिकल कम स्टेबल है, बी आर रेडिकल ज्यादा स्टेबल है। एच रेडिकल तो बल्कि बनना भी नहीं चाहता है, इन सीटू बनना चाहता है, साइमल्टेनियसली बनना चाहता है। तो जो चीज कम स्टेबल होगी वो ज्यादा रिएक्टिव होगी, समझ आ रहा है? तो यहां पे क्या होगा, ध्यान से देखना, B R radical, H radical, R O radical के साथ कौन रिएक्ट करेगा? एच रेडिकल रिएक्ट कर लेगा। क्या ये समझ आ रहा है ऐसा क्यों हो रहा है? Because it is less stable, hence it is more reactive in nature. तो ये जो दोनों स्टेप्स हमारे पास हुए ये कहलाते हैं इनिशिएशन स्टेप। क्या कहलाते हैं? इनिशिएशन स्टेप। अभी लिखो मत भाई, समझो पहले, ठीक है। अब हमारे पास बी आर रेडिकल बन गया, अब खेल यहां पे स्टार्ट होने वाला है। अब जैसे ये बी आर रेडिकल बना, वो ढूंढेगा कि वो कहां पे हमला कर सकता है, और जो हमला होगा वो ऑर्गेनिक कंपाउंड पे होगा। जैसे यहाँ पे हमारे पास ये ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसी को लेके आगे चलते हैं। तो क्या होगा भाई साहब, देखना ध्यान से। तो हमारे पास ये आया वन प्रोपीन, वो रिएक्ट करेगा बी आर रेडिकल के साथ। अब रेडिकल हमेशा रेडिकल को बनाना चाहेगा, पहले रेडिकल बना लेते हैं ढंग से, रेडिकल एवं रेडिकल, बिल्कुल ध्यान से समझना इसको। मुझे एक चीज बताइए कि यहां पे कौन सा रेडिकल ज्यादा स्टेबल है? ये वाला रेडिकल ज्यादा स्टेबल है। जो चीज ज्यादा स्टेबल होती है वो कम रिएक्टिव होती है। वन सेकेंड ध्यान से देखिए, more stable less reactive, less stable more reactive. GOC में मैंने आपको पेट्रोल वाला एग्जांपल भी दिया था, वही वाली चीज हो रही है यहाँ पे। तो यहाँ पे मोर रिएक्टिव कौन सा होगा? It is more stable hence less reactive, it is less stable hence more reactive in nature. ठीक है, तो सबसे पहला डाउट यहीं पे आता है लोगों को, तो वो मैंने चीज क्लियर कर दी कि यहां पे क्यों लग रहा है, बिकॉज वहां पे वो चीज कम स्टेबल है, हेंस मोर रिएक्टिव है। तो यहां पे मेरे भाई आपके पास ब्रोमीन इधर लग गया एंड ये रेडिकल यहां पे बन गया। पहली बात यहां तक सभी को क्लियर होना चाहिए, यहां तक सभी को क्लियर होना चाहिए, ठीक है। अब उसके बाद क्या होगा, जैसे ये रेडिकल बन गया वो करेगा किसी और के साथ reaction. अब बोलोगे भाई वो कोई और क्या है, बताइए तो सही मेरे भाई। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में एच बी आर है ना, तो अब क्या हुआ, ये रेडिकल आया और वो गया एच बी आर के साथ और उसने बोला कि भाई एच दे दे यार, एच दे दे मेरे भाई, बिकॉज मुझे सी रेडिकल बन के नहीं रहना है, मुझे reaction को कंप्लीट करने का है। तो बस इस प्रकार से reaction हो गया। वही सेम फंडा, less reactive less stable hence more reactive, more stable hence less reactive. देखो एंड तक जीओसी काम आएगी। तो यहां पे आपके पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन के आ जाए, वो ये बन के आ जाएगा, ठीक है। ये टर्मिनेशन नहीं हुआ है, ठीक है। कुछ लोग इसको, ये तो बोल रहा, बहुत सारी गलतफहमी लोग लेके घूम रहे होते हैं, ये टर्मिनेशन में नहीं बन रहा है, ये प्रोपगेशन में ही बन रहा है। अभी तक सभी रेडिकल्स खत्म थोड़ी हुए, अभी हम सभी स्टेप्स को और डिटेल में देखेंगे, लेकिन ये टर्मिनेशन नहीं हुआ, बिकॉज लोग क्या सोचते हैं कि प्रोडक्ट टर्मिनेशन में बनता है। नहीं भाई साहब, ध्यान से देखिए, प्रोपगेशन में प्रोडक्ट बन रहा है, टर्मिनेशन में नहीं बन रहा है, ठीक है। लिखो मत, अभी नेक्स्ट पेज पे जा रहा हूं, लिखो मत। अब टर्मिनेशन में क्या होगा आप पूछोगे ऑब्वियसली, अगर प्रोपगेशन में प्रोडक्ट बन गया, टर्मिनेशन बोलने का अभिप्राय क्या होता है? आप कोई भी रेडिकल reaction को कब टर्मिनेट, कब खत्म कर पाओगे? जब सारे रेडिकल्स खत्म हो जाएंगे। तो यहां पे क्या होगा टर्मिनेशन में, जो बचे कुछ रेडिकल्स हैं वो कंबाइन करते रहेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल ये कंबाइन कर गया, और क्या बचा हुआ है, जैसे ये यहाँ पे आर ओ रेडिकल बच गया, वो दूसरे बी आर के साथ कंबाइन कर लेगा तो आर ओ बी आर बन जाएगा, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। तो उस सबसे हमें मतलब नहीं रहता है, बिकॉज रियल लाइफ में हमारा प्रोडक्ट प्रोपगेशन के टाइम ही बन गया है। टर्मिनेशन में कुछ भी हो रहा हो, कोई भी पी एंड सी लग रही हो, उससे हमें फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो अब आपको नहीं लिखना है अभी भी, अभी भी, बिकॉज खेल खत्म नहीं हुआ है, ठीक है। अब मेरे क्वेश्चंस का आंसर करना आपको सोच समझ के, ध्यान से देखना। अगर मैं इनिशिएशन स्टेप की बात, सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले कौन सा स्टेप, अगर मैं वन टू थ्री फोर बोल रहा हूं, कौन सा स्टेप आपके पास आरडीएस होना चाहिए, मतलब जो लैब में डिटरमाइंड हुआ हो, लेकिन कौन सा आरडीएस होना चाहिए? तो समझ आ रहा है ना, ये वाला स्टेप क्यों आरडीएस होगा? बिकॉज यहीं पे हमारे पास रेडिकल बनेगा, एंड अगर वो स्टेबल रेडिकल बना तो फिर reaction आगे बढ़ेगा, वरना नहीं बढ़ेगा। एज सिंपल एज दैट, जो हम पढ़ चुके हैं एलिफैटिक के टाइम पे भी सेम चीज। अब स्टार्ट करते हैं ऊपर से। मुझे बताइए कि आपके हिसाब से इनिशिएशन एंडोथर्मिक है, एक्सोथर्मिक है या कैन नॉट बी डिसाइडेड है? Initiation is actually endothermic in nature. Initiation is endothermic in nature, endothermic in nature, ठीक है। अब अगर मैं बात करता हूं प्रोपगेशन की, वो क्यों दिख, दिख रहा है ना आपको, क्यों? बिकॉज लिटरली एनर्जी देनी पड़ रही है इसलिए एंडोथर्मिक है, इसमें क्या है। अच्छा, प्रोपगेशन का बताइए। प्रोपगेशन जैसे मैंने आपको एलिफैटिक के टाइम पे भी बताया था, it can be endothermic, it can be exothermic. आप बोलोगे ऐसा क्यों, मुझे बता दीजिए, बिल्कुल ध्यान से देखिए। अगर ये रेडिकल स्टेबल हुआ तो reaction खुद से आगे बढ़ेगा, खुद से आगे बढ़ेगा ना, फिर कोई एनर्जी हमें देनी नहीं पड़ेगी, बल्कि सिस्टम से एनर्जी रिलीज होगी, तो तब वो बन जाएगा एक्सोथर्मिक। लेकिन अगर ये कंपाउंड अनस्टेबल हुआ, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं ये रेडिकल बनवाना चाहूं तो वो भयंकर अनस्टेबल है, इसका मतलब वो हाईली एंडोथर्मिक होगा वो वाला reaction. तो propagation can be endothermic, it can be exothermic, both. लेकिन लॉजिकली मुझे सोच के बताइए, अगर मुझे फीजिबल reaction करवाना है, वंस अगेन ध्यान से सोचिए, अगर मुझे फीजिबल करवाना है तब जो प्रोपगेशन है वो एक्सोथर्मिक होना चाहिए। तब मेरे भाई जो प्रोपगेशन है वो एक्सोथर्मिक होना चाहिए, ठीक है। ये सभी को समझ आ रहा है ना क्यों? Because अगर वो एंडोथर्मिक हुआ तब हमारे पास वो reaction फॉरवर्ड जा ही नहीं पाएगा, तो फिर बात ही नहीं बनती आगे करने की, ठीक है। अच्छा, टर्मिनेशन की बात कर लेते हैं। टर्मिनेशन क्या होगा? दो चीजें कंबाइन करके एक बन रही हैं, गाल प्लस लप्पड़ वाला एग्जांपल याद करिए, ठीक है। तो ये वाला जो reaction हो जाएगा वो हमारे पास एंडोथर एक्सोथर्मिक हो जाएगा, ठीक है, because heat system से निकल रही है, addition reaction, delta H is less than zero, ठीक है। अब आप लोग लिख सकते हो, अब आप लोग इस सभी को पॉज करके लिख सकते हो, पॉज करके लिख सकते हो, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है, जो मैंने आपको ये सेम चीज बताई भी थी, कहाँ बताई थी? एलिफैटिक के रेडिकल हेलोजनेशन के टाइम पे, कि भाई साहब जो बी आर रेडिकल है उसने रिएक्ट किया एंड वो यहां खत्म हुआ। उसकी कमेंट सेक्शन में मुझे एक डाउट दिखा था, जो अच्छा डाउट है, जो आपको भी आ सकता था अगर आपने सोचा हो तो, कि भाई देखो हो क्या रहा है पहले वो समझते हैं। बी आर रेडिकल कंज्यूम हुआ, वापस आया, कंज्यूम हुआ, वापस आया, समझ आ रहा है? यूज हुआ आया, यूज हुआ आया। इसका बोलने का मतलब क्या है कि मैं जितनी बार चाहूं उतनी बार बी आर रेडिकल से reaction करवा सकता हूं। लॉजिकली ट्रू है, क्यों आया, ठीक है, जितना चाहो उतनी बार हम यूज कर सकते हैं। लेकिन लॉजिकली समझिए, अगर मैं बात करता हूं लेबोरेटरी के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो वहां पे तो किसी भी reaction की हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी नहीं होती है। वहां पे किसी भी reaction की हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी नहीं होती है, समझ आ रहा है? तो कभी ना कभी ये खत्म करेगा, ये या तो कोई और रेडिकल खत्म हो जाएगा, इसलिए वहां पे reaction लैब के पॉइंट ऑफ व्यू से रुक जाता है। ऑल्दो थ्योरी में ऐसा लगता है कि भाई जितना यूज हुआ उतना आया, लेकिन ऐसा नहीं होता रियल लाइफ में, बिकॉज हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी नहीं होती है, ठीक है। वरना इसी reaction से मैं परपेचुअल मोशन मशीन बना दूँ या कुछ और बना दूँ, तो वो चीज़ भी आपको समझ आनी चाहिए simple logical point of view से। तो जो पहले ख़त्म हुआ वो हमारे पास reaction को रोक देगा। इसी से आप समझ सकते हो जो प्रोपगेशन होता है वो हमारे पास एक चेन प्रोसेस होता है या चेन mechanism होता है। सेम वही चीज़ हम एलिफैटिक में पढ़ चुके हैं, ठीक है। ये भी लिख लेना। अब हेडिंग डाल लीजिए थ्योरी, हेडिंग डाल लीजिए थ्योरी एंड लिखिए number one point, number one point, it follows a free radical mechanism. It follows a free radical mechanism. Free radical mechanism. Second point लिखिए, second point, no rearrangement is possible. No rearrangement is possible. No rearrangement is possible. क्यों भाई? कार्बोकैटायन नहीं बनाना। थर्ड पॉइंट लिखिए, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है, बताएंगे भी क्यों, पहले लिख लो। Only HBr, star mark करके, only HBr shows the peroxide effect. Only HBr shows the peroxide effect. Peroxide effect. ठीक है, फोर्थ पॉइंट लिखिए, फोर्थ पॉइंट जो भी डाउट आ भी रहा होगा, even in the presence of, even in the presence of the peroxide, even in the presence of the peroxide, HF, HCl, HI will show, will show the electrophilic addition mechanism. जो हमने एल्कीन से पढ़ा था ना, कार्बोकैटायन वाला, ठीक है, तो आप इनके साथ पेरोक्साइड लो या ना लो तो भी हमारे पास सेम प्रोडक्ट बनेगा, समझ आ रहा है? तो यहाँ पे आपको कार्बोकैटायन बना के ही प्रोसीड करना पड़ेगा, लेकिन बाकी केसेस में आपको होगा ऐसा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद फिफ्थ पॉइंट, फिफ्थ पॉइंट लिखिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलता हूं कि मेरे पास है C F, C C L, C B R, I, तो इन सभी में, चारों में अगर मैं बॉन्ड स्ट्रेंथ को कंपेयर करना चाहूं तो कौन सा बॉन्ड स्ट्रॉन्गेस्ट होगा? समझ आ रहा है ना? सी एफ बॉन्ड स्ट्रॉन्गेस्ट होगा, सी आई बॉन्ड सबसे लंबा होगा, सबसे वीक होगा। सिमिलरली अगर मैं बात करता हूं H F, HCl, HBr एवं HI, तो बॉन्ड स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी? Once again HF will be greater than HCl will be greater than HBr will be greater than HI will be greater than HI। ठीक है, समझ आ रहा है? सिक्स्थ पॉइंट लिखिए, यहां तक तो सबने लिख लिया होगा ना। सिक्स्थ पॉइंट लिखिए जो मैंने आपको ओरली भी बताया था, बिल्कुल ध्यान से, बहुत ही क्रिटिकल पॉइंट है ये। तो आपने क्या देखा, पहला स्टेप एंडोथर्मिक है, सेकंड एक्सो है, थर्ड भी एक्सो है। ठीक है, हमें मतलब रहता है प्रोपोगेशन से, बिकॉज इधर तो हम करवा देंगे एनर्जी सप्लाई करके, ये तो हो ही जाएगा, कुछ भी कर लो, है ना। लेकिन जो टर्मिनेशन है वो भी खुद से हो जाएगा, वो तो हमेशा ही एक्सोथर्मिक है। दिक्कत कहाँ आएगी? दिक्कत बस प्रोपोगेशन में, बिकॉज हमारा प्रोडक्ट भी वही बन रहा है, टर्मिनेशन हो या ना हो कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा हमें थियोरेटिकली। तो ये है प्रोपोगेशन का स्टेप नंबर वन, ये है भाई साहब प्रोपोगेशन का स्टेप नंबर टू। ठीक है, तो लिखिए थ्योरी के अंदर, थ्योरी के अंदर the reaction is feasible, the reaction is feasible, feasible when, when all the steps of propagation, when all the steps of propagation, of propagation are exothermic in nature, are exothermic in nature. Please understand this. अगर किसी प्रोपोगेशन में चार स्टेप्स है तो चार के चार, तीन है तो तीन के तीन, समझ आ रहा है? तो हर स्टेप आपके पास एक्सोथर्मिक होना चाहिए, हर स्टेप आपके पास एक्सोथर्मिक होना चाहिए। तो ईच लिखा है, each and every propagation step, चाहे तीन हो या दस हजार हो, सबके सब एक्सोथर्मिक होंगे, तभी वो reaction फीजिबल होगा। ठीक है, and this happens, and this happens only in the case of HBr, only in the case of HBr. कैसे वो भी बताऊंगा, देखो बहुत डिटेल में जा रहे हैं अभी हम। ठीक है, this happens only in the case of HBr, only in the case of HBr. ठीक है, देखो HF की हम बात नहीं करेंगे, क्यों? बिकॉज मैंने आपको बताया ना, fluorination is never done directly, हम उसको लिए क्वार्ट्ज reaction का यूज करते हैं। अब अगर मैं बात करता हूं HBr की, हो गई। HBr में पहला भी एक्सोथर्मिक है, मतलब ये वाला, ये वाला भी एक्सोथर्मिक है एंड ये वाला भी एक्सोथर्मिक।
HF की हम लोग बात ही नहीं करते हैं, तो आपको पता ही है, because fluorination is highly, मतलब वो टेस्ट ट्यूब तोड़ देता है, इसलिए हम उसको यूज नहीं करते हैं। लेकिन जिनकी हम बात करेंगे वो क्या है, वो है HCl एवं HI। तो लिखिए फॉर HCl and HI। देखो भाई, फॉर HCl and HI, ठीक है, तो बिल्कुल ध्यान से समझना। अगर मैं HCl की बात करता हूं, अगर मैं HCl की बात करता हूं, आइए इधर इधर देखना, HCl, HCl, तो जब Cl radical react कर रहा होगा, जब Cl radical react कर रहा होगा तो क्या ये reaction फीजिबल होगा? बिल्कुल। हम लोग Cl2H mu याद है ना, Cl2H mu, I2H mu पढ़ चुके हैं, Br2H mu पढ़ चुके हैं। तो Cl radical feasibly react कर लेता है। इसका मतलब जो प्रोपोगेशन का स्टेप वन है वो हमारे पास एक्सोथर्मिक है, वो हमारे पास एक्सोथर्मिक है। अब आते हैं प्रोपोगेशन के स्टेप नंबर टू के ऊपर, वहीं पे दिक्कत स्टार्ट होती है। अगर मैं स्टेप नंबर टू की बात करूं, वहां पे HCl bond है, ध्यान से देखना, HCl bond है ना, तो क्या HCl bond को तोड़ना आसान होगा HBr के कंपैरिजन में? बिल्कुल नहीं, जैसे कि आप देख सकते हो यही बताया है। तो यहां पे ज्यादा एनर्जी लग रही होगी, आ रहा मजा ही नहीं आ रहा है, तो यहाँ पे ज्यादा एनर्जी लग रही होगी इस बॉन्ड को तोड़ने के लिए, इसीलिए जो स्टेप नंबर टू है वो एंडोथर्मिक बन जाता है, ठीक है, एंडोथर्मिक बन जाता है, इसलिए यहां पे पेरोक्साइड इफेक्ट नहीं हो पाता है। आ रहा लॉजिक समझ या नहीं? इसलिए यहां पे पेरोक्साइड इफेक्ट नहीं हो पाता है, नहीं हो पाता है, ठीक है। अब चलते हैं HI के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब इसको एक और लॉजिक से समझ सकते हो, PS1 को, स्टेप वन को, कि CCl bond बन रहा है ना, यहां पे क्या बनेगा, तब CCl bond बनेगा एंड यहां पे तब HCl bond टूटेगा। तो क्या CCl को बनाना CBr से आसान है? बिल्कुल आसान है, तो बनना भी चाहेगा, इसलिए वो एक्सोथर्मिक है। तो आप इस थर्मोडायनेमिक पॉइंट ऑफ व्यू से भी समझ सकते हो। देखो कितना सिंपल है। अब अगर मैं HI की बात करूं तो जो प्रोपोगेशन का स्टेप वन है, आते हैं देखते हैं, तो यहां पे CI bond बन रहा है, तो मुझे बताइए क्या CI bond को बनाना CBr से ज्यादा फीजिबल होगा? बिल्कुल नहीं, कम फीजिबल है ना, कम स्टेबल है। तो यहीं पे इसने मात खा ली, ठीक है, यहीं पे इसने मात खा ली, तो ये जबरदस्ती कराना पड़ेगा, इसलिए वो एंडोथर्मिक हो जाएगा। सिमिलरली अगर मैं स्टेप टू की बात कर लूं आयोडोनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, तब एच आई बॉन्ड तोड़ना पड़ेगा। तो क्या एच आई बॉन्ड को तोड़ना ज्यादा आसान है एच बी आर के कंपैरिजन में? बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल आप देख सकते हैं यहां से। तो वो reaction जरूर फीजिबल हो जाएगा, वो reaction जरूर फीजिबल हो जाएगा। लेकिन इसने यहीं पे मात खा ली, मतलब आप सेकंड क्लास में फेल हो गए, फर्स्ट के बाद आप थर्ड में जंप नहीं कर सकते हो ना, तो बस इसलिए आपके पास ये reaction फीजिबल नहीं होता है, इसलिए reaction फीजिबल नहीं होता है। आगे समझना सभी को है, सिंपल है, सिंपल, कोई भी दिक्कत नहीं है। पॉज करके लिख लीजिए। क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं। बहुत ही लॉजिकल तरीके से पढ़ाया गया है, बहुत इन डेप्थ पढ़ाया गया है आपको, ठीक है। अगर आप क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो तो क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके <laughs> पास एक स्टेप इंपॉर्टेंट बनता है, वो ये है, वो ये है, ठीक है। अब क्वेश्चन के पॉइंट क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं। एक सेकंड देना मुझे, स्लाइड्स मिक्स मैच हो गई, एल फाइव वाली पहले आ गई है, आ गया, ओके। आइए आइए भाई, क्वेश्चन नंबर वन करिए ट्राई। क्वेश्चन नंबर वन, पहले पॉज करो भाई स्क्रीन को, पॉज करो स्क्रीन को, ट्राई करो, फिर मैच करो कि आपने सही किया नहीं। एच सी एल कौन सा mechanism से प्रोसीड करेगा? आयोनिक mechanism, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन। तो सिंपल सा आपके पास कटायन बनेगा, Cl माइनस आ जाएगा, तो फाइनल प्रोडक्ट ये बन जाएगा। B R two H mu, ध्यान से देखना, B R two H mu है वो, तो यहाँ पे तो रेडिकल mechanism होगा। कहाँ पढ़ाया गया है? रेडिकल हैलोजनेशन एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन्स में, ये बन जाएगा। मजेदार। H B R C C L four, ये कौन सा reaction है? Electrophilic addition. C C L four is just a solvent in this scenario, तो यहाँ पे आपके पास ये बन जाएगा, सिंपल है ना। H B R benzoyl peroxide, तो क्या होगा, ध्यान से समझना, रेडिकल बनेगा, वो रेडिकल में बी आर रेडिकल बना, mechanism बताया गया दो मिनट पहले ही, इधर रेडिकल बनेगा, इधर लगेगा, more reactive, less reactive, more stable, and फिर फाइनली हमारे पास एच रेडिकल आ जाएगा। मतलब ऐसे नहीं होता है, लेकिन एच रेडिकल आता है बीच के स्टेप्स में, तो जो फाइनल प्रोडक्ट है वो ये बनेगा। एक बार एटलीस्ट mechanism पूरा कर लो, तो अभी मैं आपको फंसाऊंगा अगर आपको mechanism नहीं आता है, ठीक है, ये अभी स्टार्ट हुई है चीज। अच्छा, B R two C C L four क्या करेगा? एंटी।
एंटी कर देगा, यहाँ पे कायरल सेंटर भी बन जाएगा, ये बन गया, लिख लीजिए। तो आई होप सभी को समझ आ रहा हो क्या हुआ है, कैसे कैसे अलग अलग रिएजेंट से जो ऑलमोस्ट सेम दिखते हैं हम लिटरली बिल्कुल विपरीत अलग प्रोडक्ट्स बना सकते हैं। ठीक है, आगे चले। यहाँ पे तो रेसमिक बन जाएगा ना, चलो प्लस माइनस लगा देते हैं, आर एम नहीं लिख रहा हूँ इस बार। ओके नेक्स्ट आगे चलते हैं, पॉज करके लिख लेना। नंबर बी करिए ट्राई। आपको दिया गया मेरे भाई HCl in the presence of peroxide, HBr in the presence of peroxide, FeBr2 in the presence of heat. सबसे पहले HCl in the presence of peroxide, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, चाहे HCl without हो या विद हो। रीजन मैंने आपको लिटरली प्रूव किया है, ठीक है, लिटरली प्रूव किया है। ये बन जाएगा chiral centre, racemic mixture. HBr वाले में क्या हो जाएगा समझते हैं। सबसे पहले रेडिकल जनरेट हुआ, उसने Br रेडिकल बनाया, Br रेडिकल ढूंढते ढूंढते आया, कौन सा रेडिकल ज्यादा स्टेबल होगा, ये रेडिकल ज्यादा स्टेबल हो तो टिकेगा, दूसरा वाला रिएक्ट कर जाएगा, एंड नेक्स्ट स्टेप में हमारे पास ये बन जाएगा। समझ आ रहा है ना कैसे Kharasch Effect ऐड कर रहा है परऑक्साइड की वजह से, बिकॉज अगर परऑक्साइड नहीं होता तो फिर हमारे पास बीच वाले कार्बन के ऊपर ब्रोमीन लग जाता इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन के द्वारा। समझ आ रहा है? आगे चलते हैं। FeBr2, FeBr2 क्या करता है, friedel क्राफ्ट, friedel क्राफ्ट याद है ना, तो Br प्लस बनता है नेट में, तो आपके पास Br प्लस क्या करेगा, electrophilic addition on the ring, hence ये प्रोडक्ट बन के आ जाएगा, ये प्रोडक्ट बन के आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है सभी को? लिख लीजिए पॉज करके, क्लियर होना भी चाहिए। आइए अब देखो, ध्यान से देखना क्वेश्चन को, ध्यान से देखना मेरे भाई क्वेश्चन को। यहां पे आपके पास अब कुछ नई चीजें दिखाई दे रही हैं। CIBr3 R2O2, PBr CCl3 H2O2, H2S R2O2, CHCl3 R2O2। मजेदार। अब यहां पे खेल हमारे पास स्टार्ट होगा। सबसे पहले रेडिकल सही जनरेट करने आना चाहिए। जैसे अगर मैं CIBr, इसलिए अब mechanism इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आ रहा है समझ mechanism का इंपॉर्टेंस। देखो यहाँ पे क्या होगा, जब लाइट की प्रेजेंस में हम इसको लेंगे, पहली बात R2O2 टूटेगा, फिर इसके इसके पास आएगा, तो किस बॉन्ड को तोड़ना आसान है, CI बॉन्ड या CBr? CI बॉन्ड को तोड़ना आसान है, तो यहाँ पे आपके पास I रेडिकल बनेगा, साथ में CBr3 रेडिकल बनेगा। पहले ये सही जनरेट करने आना चाहिए। सिमिलरली यहाँ पे अब आप बना सकते हो ना, ये बनेगा, ये मैंने दो बार C लिख दिया है यहाँ पे, हटा देते हैं। ओके, एंड साथ में CCl3 radical बनेगा। यहाँ पे क्या बनेगा, यहाँ पे SH radical बनेगा, साथ में H radical बनेगा, लेकिन आपको समझ रहा है कि H वाला इमीडिएटली रिएक्ट करना चाहेगा तो वो इन सीटू बनता है, इन सीटू बनता है। एंड साथ में यहाँ पे आपके पास अब देखो क्या होना चाहिए, क्या Cl bond टूटना चाहिए या आपके पास आ, आ, क्या बोलते हैं H वाला बॉन्ड टूटना चाहिए। इसमें आता है लोगों को डाउट, क्या होना चाहिए। देखो हमेशा सिमेट्री से मत सोचा करो, मैंने बहुत बार बच्चों को देखो सिमेट्री से सोच रहे होते हैं, नहीं CCl bond टूटेगा ना, H radical हम बनाना ही नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो जबरदस्ती का सिमेट्री के पीछे मत भागो, ऑल्दो हमारा दिमाग मुझे पता है सिमेट्री में ज़्यादा प्रेफर करता है सोचना, लेकिन वो सही नहीं होता है हमेशा। ये बनेगा। क्या यहाँ तक सभी को क्लियर है? देखो सोचना सीखो, सोचना सीखो भाई साहब। अब जो दोनों रेडिकल हैं, अगर मैं mechanism पे आऊं तो mechanism में क्या था कि जो रेडिकल है वो रिएक्ट कर रहा था। अब इन दोनों में से कौन सा रेडिकल रिएक्ट करना चाहिए ये भी सोचना है आपको। देखो कितना शानदार चीज है, कौन सा रेडिकल रिएक्ट करना चाहिए यहाँ पे। अगर मैं ध्यान से देखूं तो मुझे समझ आएगा कि जो CBr3 radical है वो कम स्टेबल है, रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन वहां पे हो रहा है ना, BR BR radical से खींच रहा है, लॉजिकली समझो आप माइनस एम लगा के, लेकिन ये नॉर्मली बैठा हुआ है, तो it is more reactive. समझ आ रहा थोड़ा बहुत क्या चल रहा है। Similarly it is more reactive GOC, it is more reactive, it is more reactive CCl2H radical. तो यहां तक सभी को क्लियर होना चाहिए कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। अब उसके बाद क्या होगा वो समझते हैं। उसके बाद मेरे भाई आपके पास कंबाइन हुआ, CBr3 ने अटैक किया, वही सेम चीज, वही सेम चीज, this radical is more stable hence less reactive, less stable hence more reactive. तो मोर रिएक्टिव वाले इधर लग गया, कोई भी नहीं पढ़ाता ये, कोई भी नहीं, ठीक है। पहली बात देखो, जनता भी कंज्यूम करने वाली बैठी नहीं है, जो जनता है उनको एग्जाम के बाद समझ आता है कि उनका काट दिया गया है आसान आसान चीजें पढ़ा के, एग्जाम से पहले नहीं समझ आता, एग्जाम के बाद तब फायदा नहीं होता। ओके, यहाँ पे देखिए CBC, यहाँ पे क्या बन जाएगा, सेम फंडा लगा दूं डायरेक्टली, तो यहाँ पे बन गया CCl3 एवं आयोडीन। यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे SH लग गया इधर एंड H, वैसे मैं H लिखना नहीं चाह रहा हूँ, ऐसा बन गया। एंड यहाँ पे ठीक है, सिमेट्री वाली चीज दिमाग से हटा दो भाई, वरना बुरी तरह फंसोगे किसी दिन, तो बुरी तरह फंसोगे, because हम फंस चुके हैं, हम कर चुके हैं गलतियां, इसलिए बता रहा हूँ। दिमाग जनरली सिमेट्री में सोचता है।
तो ये बन के आ जाएगा। लिख लीजिए भाई पॉज करके। वैसे है तो एक क्वेश्चन, लेकिन एक क्वेश्चन में आपको चार पांच क्वेश्चंस मैं करवा दे रहा हूँ साथ में। Please make sure to write it properly. ठीक है, आगे चलते हैं फिर नेक्स्ट पार्ट के ऊपर, नेक्स्ट नंबर डी के ऊपर आइए, बाकी भी करवाते हैं। डी। अच्छा यार एक और डाल लो यार, मैंने डालना यहाँ पे भूल गया हूँ। यहाँ पे अगर मैं लेता हूँ C C L four R two O two तो क्या होता, तो भी समझ आ रहा है C C L three radical plus वो आपके पास ये बन जाता। अच्छा सभी में कायरल सेंटर्स प्रेजेंट है, इसमें नहीं है, इसमें है, इसमें भी है, तो सभी में ही रेसमिक मिक्सचर बन रहा है, तो वो मैं लिख नहीं रहा हूँ, वो आप लोग लिखते रहना कि सभी में बन रहा है एक्सेप्ट एच टू एस वाले में, ठीक है, बाकी सब में रेसमिक मिक्सचर बन रहा है। ओके आगे चलते हैं, नंबर डी करिए ट्राई। अगर मैं एच सी एल लेता हूँ, नॉर्मल एच सी एल, तो क्या होगा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन ये बनेगा, यहाँ पे क्लोरीन नहीं लगेगा भाई, रिंग रिंग एक्सपेंशन, जबरदस्ती की जल्दबाजी मत करना। फिर आफ्टर क्या बोलते हैं शिफ्टिंग हमारे पास इधर पहुंचेगा, फिर सी एल माइनस आएगा, तो जो फाइनल प्रोडक्ट है वो ये बन जाएगा। क्लियर है ना सभी को क्या हो कैसे हो रहा है। एच बी आर वाले केस में क्या होगा, एच बी आर वाले केस में ये हो जाएगा electrophilic addition. H B R H two O two, यहां पे क्या होगा, कोई पॉसिबिलिटी ही नहीं है रेडिकल सॉरी कार्बोकेटाइन बनने की, तो यहाँ पे जो फाइनल मेजर प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा। आ रहा है मजा नहीं आ रहा है, बन जाएगा। H C L H two O two वाला सेम एज जो ऊपर हमने बनाया है नंबर ए नंबर वन, वो बन के लिख लीजिए भाई पॉज करके जल्दी से, लिख लीजिए भाई साहब पॉज करके जल्दी से। आगे चले फिर, आगे चले नंबर ई, नंबर ई ये आपके पास JEE Main 2021 का क्वेश्चन है, ठीक है। क्या आप लोग मुझे इसका आंसर कमेंट्स में बताओगे, फिर हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ अभी स्टार्ट करते हैं। इसका आंसर मुझे कमेंट्स बताना, A B C D try करना, कौन सा प्रोडक्ट हमारे पास मेजर प्रोडक्ट बन के आ जाएगा, कौन सा प्रोडक्ट हमारे पास मेजर प्रोडक्ट बन के आ जाएगा, ठीक है। चले फिर आगे नेक्स्ट पार्ट के ऊपर चलते हैं। नेक्स्ट पार्ट के ऊपर मज़ेदार, सिंपल, लॉजिकल, बिल्कुल अच्छे तरीके से आपको चीज़ें क्लियर भी की गई हैं, ठीक है। अब चलते हैं हम लोग, हेडिंग डाल लीजिए, हेडिंग डाल लीजिए, reaction with Reaction with, reaction with black वाला, reaction with PX3 and PX5, reaction with PX3 and PX5, PX3 and PX5। Start करते हैं इसके साथ। ओके, ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ इनऑर्गेनिक के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो आपने सुना ही होगा, वैसे बहुत फेमस चीज़ है ये, कि जो फॉस्फोरस है, फॉस्फोरस है that has a very high affinity for oxygen. है, phosphorus has a very high affinity for oxygen. तो यहाँ पे एक्चुअल में क्या होता है, जो हम फॉस्फोरस यूज कर रहे हैं वो ऑक्सीजन को ढूंढते ढूंढते जा रहा है। अब होता क्या है, कैसे होता है, वो अभी हम सीखें, ठीक है। अच्छा, सबसे पहले पी एक्स थ्री बोलने का मतलब क्या है, मतलब बेसिकली जो X है वो हमारे पास क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन है, मतलब P C L three, P B R three, P I three, P C L five, उस प्रकार से, ठीक है। अब बिल्कुल ध्यान से समझना इसको, बिल्कुल ध्यान से। स्टार्ट करते हैं हम, हम देखो ऑक्सीजन वाले कंपाउंड्स लेने वाले हैं बिकॉज फॉस्फोरस एंड ऑक्सीजन में वेरी हाई एफिनिटी। तो स्टार्ट करते हैं, सिंस वीकेंड भी आ रहा है तो यहाँ पे हम लोग लेने वाले हैं अल्कोहल, ठीक है, अल्कोहल। तो अल्कोहल के पास क्या है, ऑक्सीजन। अगर मैं आपको बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में बताऊं तो आप लोग जो OH है उसको बस आप X से रिप्लेस कर दो तो भी आपका काम चल जाता है। लेकिन डिटेल में जाएंगे बिकॉज सिर्फ ये ही नहीं है, और भी बहुत सारी भयंकर अच्छी चीज़ें इसके अंदर हैं। तो बिल्कुल ध्यान से सबसे पहले एक बार स्क्रीन के ऊपर mechanism को सीख लो कि क्या होने वाला है। अगर मैं यहाँ पे पी एक्स थ्री लेता हूँ, एग्जाम्पल के लिए मैं पी सी एल थ्री से स्टार्ट करना चाह रहा हूँ, तो मुझे बताना क्या पी सी एल थ्री या पी एक्स थ्री या जो पी एक्स फाइव हम लेंगे वो एक इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट करेंगे या एक न्यूक्लियोफाइल की तरह एक्ट करेंगे इस केस में, बिकॉज उनके पास लोन पेयर भी है, वेकेंट ऑर्बिटल भी है, तो दोनों में हम कुछ भी ले सकते हैं। <laughs> लेकिन अगर आप ध्यान से देखो तो आपको समझ आएगा कि भाई साहब ये तो हमारे पास न्यूक्लियोफाइल है, तो इस वाले को एक इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट करना पड़ेगा, तभी हमारा फायदा होगा, एज सिंपल एज दैट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कि जो लोन पेयर है वो हमला कर देती है इसके वेकेंट ऑर्बिटल, वेकेंट ऑर्बिटल में, एंड Cl यहाँ से लेके निकल गया। तो यहाँ से हमारे पास बन जाएगा R O H plus P इसके हम Advanced वाले पी वाई क्यूज भी करेंगे। सी एल सी एल, फिर क्या हुआ, जो सी एल माइनस यहाँ से निकला वो आएगा और बोलेगा एच को भाई दे दे वापस, तो यहाँ पे बन के आ जाएगा आर ओ पी सी एल। समझ आ रहा है ना? ये चीज तो आपको अभी तक सिंपल लगनी चाहिए। अब उसके बाद जो हमारे पास सी एल जनरेट हुआ, जो सी एल माइनस है, वो आया और उसने बोला कि भाई मैं तो आर के ऊपर हमला कर दूंगा, मैं तो आर के ऊपर हमला कर दूंगा, because, because जो ऑक्सीजन है उसने मेरे ऊपर हमला किया। समझ आ रहा है? ऑक्सीजन ने इसके ऊपर हमला किया, तो फिर Cl ने बोला कि मैं बदला लेने आऊंगा तो मैं R के ऊपर हमला कर दूंगा, because वो और बड़ा ग्रुप है और विशाल और इंपॉर्टेंट। इस प्रकार से होगा। तो यहां से हमारे पास बनेगा, देखो ध्यान से क्या बन रहा है वो इंपॉर्टेंट है, सी एल आर। ध्यान से देखना मेरे भाई, समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? इन्वर्जन हुआ या नहीं हुआ? तो यहां पे S N two mechanism follow होने वाला है, ठीक है। बाकी आप समरी से भी काम चला सकते हो, लेकिन एस एन टू यूज होता है। एंड साथ में बन जाएगा P O minus C L and अभी तक। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद हमने इसी सिस्टम में पानी डाला, वाटर डालिए, वाटर। सबसे पहले जो पी ओ माइनस है वो पी ओ एच बन जाएगा, या अगर आप वाटर इसमें या ना भी यूज करो ना, तो जैसे कुछ लोगों को डाउट आ रहा होगा भाई एच सी एल के एच प्लस के साथ क्या हुआ, वो इधर आ गया, ठीक है, वो वाला जो एच प्लस यहाँ निकला ना, एच प्लस वाला, वो इधर ओ माइनस साथ ओ एच बन गया, ठीक है, आप क्लियर है ना। वाटर हमने दो बार यूज किया एस एन टू करवाने के लिए, सी एल को निकालने के लिए। समझ आ रहा है क्या हुआ? इसलिए बोलता हूँ साथ साथ में लिखो मत। ओ एच एंड ओ एच बन के आ गया। अब इसी चीज को हम क्या बोल देंगे, यही तो हमारे पास एसिड होता है ना, H three P O three, H three P O three, तो ये फाइनल प्रोडक्ट हो गया इनऑर्गेनिक के पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑर्गेनिक के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या बन रहा है, सी एल आर एंड साथ में आपको दिख रहा है एच सी एल। बस इतना सा reaction है। जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज आपको समझ आनी चाहिए वो ये है कि इन्वर्जन हो रही है, वो ये है कि इन्वर्जन हो रही है। प्लीज लिख लीजिए इसको, लिख लीजिए इसको भाई ढंग से, ढंग से लिख लीजिए। अब आगे चलें, फिर चलते हैं पी एक्स फाइव के reaction के ऊपर।
PX5 के reaction के ऊपर। वंस अगेन मैं अल्कोहल लेके ही प्रूव करूंगा। आइए, तो अगर मैं कोई भी अल्कोहल लेता हूँ, अच्छा एक चीज समझनी पड़ेगी आपको PX5 को स्टार्ट करने से पहले कि जो PX5 है, कि जो PX5 है वो एक्चुअल में ऐसे एग्जिस्ट करता है। अगर मैं डायरेक्टली PCl5 ले लूँ, मैं इसलिए ये reaction ऐसे प्रूव नहीं करता हूँ, बहुत सारे लोग ऐसे ही प्रूव करते हैं, मैं इसलिए नहीं करता हूँ बिकॉज फिर हम x के लिए जनरलाइज नहीं कर पाते। फिर बस मैं PCl5 की बात करूंगा। तो PCl5 आपने पढ़ा होगा ना इनऑर्गेनिक में, ये ऐसे एग्जिस्ट करता है PCl4 plus and PCl6 minus, chemical bonding में जब बताई जाती है, मेरे चैनल पे भी आपको दिख जाएगा कि मैंने एक्सेप्शंस इन हाइब्रिडाइजेशन वाला टॉपिक बनाया है, तो उसमें भी आपको मिल जाएगा बहुत सालों पहले, ठीक है। ये अब मैं यहाँ पे कोई जनरलाइज PX5 लेके प्रूव करना चाहता हूँ। तो फॉर एग्जांपल हमने अल्कोहल लिया, देखो मत भाई प्लीज समझ लो, साथ में PX5 लिया, क्या mechanism आ रहा है आपके दिमाग में, क्या mechanism आ रहा है? वही सेम आ रहा है ना जो पिछले पेज पे किया। वेकेंट ऑर्बिटल है, लोन पेयर है, लोन पेयर गया, हमला किया, एक्स यहां से निकला। और भी तरीके से सॉल्व करने का, लेकिन हम इस वाले को करेंगे बिकॉज फिर यूनिफॉर्मिटी भी रहती है। तो ये बन के आ जाएगा। अब जो x माइनस निकला, वंस अगेन वो आया, तो या तो आप इसी स्टेप में H प्लस लेके निकल जाओ, या तो आप इसी स्टेप में R के ऊपर हमला कर दो, बात वही रहती है। तो R के ऊपर हमला किया तो लेके निकला। वंस अगेन जो इंपॉर्टेंट चीज है वो मुझे क्या दिखाई दी, ये दिखाई दी। फोकस, इसके ऊपर फोकस करिए भाई, ये बन गया। एंड साथ में P O H X X X आ रहा है, मजा नहीं आ रहा है। तो वंस अगेन इन्वर्जन हो रहा है, मतलब SN2 mechanism इसके अंदर भी हो रहा है। फिर क्या होगा, फिर हमारे पास वाटर आया, एक बार हमने लिया, हमला किया, SN2 हुआ, माइनस एच प्लस ताकि न्यूट्रलिटी आए, तो OH P OH X X X बन गया। यहां से हम लोगों ने डिहाइड्रेशन किया, उतना डाला उतना निकाला पानी, ध्यान से देखिए तो नेट में कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है। तो यहां से बन के आ जाएगा P double bond O X X P double bond O X X X. समझ आ रहा है इसको हम क्या बोलते हैं? P O X three, P O X three. अभी भी ध्यान से देखना, अभी तक मैंने कोई एक्सटर्नल वाटर नहीं डाला है, बिकॉज जितना डाला है उतना यहाँ पे निकाला भी है, तो नेट में नहीं डाला गया पानी, वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन अगर मैं फर्दर पानी डालूं, अगर मैं फर्दर यहाँ पे पानी डालूं, डालिए, तो क्या बनेगा? कितनी बार डाल रहा हूं? तीन बार, बस तीन एक्स है, तो P double bond O, O H, O H, O H, क्या बोलते हैं भाई साहब? एच थ्री पी ओ फोर। क्या बन जाएगा? एच थ्री पी ओ फोर, ठीक है। एंड साथ में जैसे कि आप देख सकते हो आर एक्स एंड साथ में एच एक्स, एच एक्स, तो ये हमारे पास फाइनल प्रोडक्ट्स बनके आ जाएंगे। समझ आ रहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है? मोस्ट दैट इज इन्वर्जन हो रहा है, दैट इज इन्वर्जन हो रहा है। अच्छा, अगर मैं इसकी समरी की बात कर लूं तो समरी की बात कर लें हम इसकी, ठीक है। फिर पहले मैं आपको JEE Advanced का क्वेश्चन कराऊंगा, फिर हम चलेंगे हमारे क्वेश्चंस के ऊपर, ठीक है। तो पहले हम Advanced का क्वेश्चन करके हमारे क्वेश्चंस पे आएंगे, ठीक है। आइए लिख लेना पॉज करके, समरी लिख लीजिए बिकॉज ये डिराइव्ड है आपके सामने। समरी, समरी नंबर वन, मैंने अल्कोहल के रिस्पेक्ट में प्रूव किया है। तो अगर मैं आर ओ एच लेता हूं, साथ में हमारे पास पी सी एल थ्री ले लेते हैं, चलो वैसे अगर आप पी एक्स थ्री भी लोगे तो भी सेम बात है। तो यहाँ पे आपके पास बन जाएगा R C L H C L and साथ में बन के आ जाएगा एच थ्री पी ओ थ्री। समझ आ रहा है? अच्छा देखो एक और चीज आपको पता ही होनी चाहिए इनऑर्गेनिक से, प्लस थ्री यहाँ पे है तो यहाँ पे प्लस थ्री आना चाहिए, हाइड्रोलिसिस। ओके सेकेंड, अगर मैं अल्कोहल ले रहा हूँ, साथ में पी एक्स फाइव लिया, ये पी एक्स फाइव के लिए है, पी एक्स थ्री है, मैं बस सी एल ले रहा हूँ, तो R C L H C L साथ में P O C L three, लेकिन अगर आप फर्दर हाइड्रोलिसिस करवाते हो तब हम पहुंच जाएंगे एच थ्री पी ओ फोर के ऊपर। लोड नहीं लेना है बिकॉज दोनों की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो प्लस फाइव ही, बस वो हाइड्रोलिसिस के फर्क के द्वारा हमारे पास अलग प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है। थर्ड के ऊपर चलते हैं। अच्छा इसमें कौन सा reaction mechanism हुआ? एस एन टू हुआ। इसमें कौन सा हुआ? एस एन टू हुआ। एस एन टू को हम बहुत डिटेल में reaction mechanism के टाइम पढ़ चुके हैं। अगर मैं S O C L two लेता हूं तो क्या बनेगा? आर सी एल, डार्जन reaction पढ़ाया गया आपको हमारे द्वारा, एंड एस ओ टू।
अगर मैं आरसीएल लेता हूं SOCl2 के साथ, लेकिन in the presence of pyridine as a solvent, तो क्या बनेगा? RCl, HCl and जो एक फाइनल सा हिंदी सी चीज कि अगर मैं HCl की प्रेजेंस में लेता हूं तो HCl की प्रेजेंस में क्या हो जाएगा? HCl की प्रेजेंस में नॉर्मल सा कार्बोकैटायन reaction mechanism SN1 के द्वारा आपके पास RCl, ये तो पढ़ाया गया ना आपको, अल्कोहल के टाइम पे पढ़ाया गया है। अच्छा mechanism देख लेते हैं। यहाँ पे SNI फॉलो होगा, यहाँ पे SN2 फॉलो होगा भाई साहब, एंड यहाँ पे SN1 या इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन डिपेंडिंग ऑन कि क्या प्रेजेंट है उसके हिसाब से। ठीक है, समझ आ रहा है? अब मेरा क्वेश्चन यहाँ पे ये है, ये तो कितने प्यारे तरीके से समरी दिखा दी, तो यहाँ पे मेरा क्वेश्चन ये है कि इन सभी में से सबसे फीजिबल reaction कौन सा होगा? ये होंगे फीजिबल। क्यों? बिकॉज यहाँ पे गैसियस लीविंग ग्रुप है ना, समझ आ रहा है? ली चैटलियर्स गैस सिस्टम से एस्केप कर रहा है, इसलिए वो reaction हमेशा फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। लेकिन मेरे भाई अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो गैसियस लीविंग ग्रुप है ही नहीं, ये गैसियस लीविंग ग्रुप नहीं है, गैसियस लीविंग ग्रुप नहीं है, इसलिए reaction फीजिबल नहीं होगा उतना ज्यादा विद रिस्पेक्ट टू दिस। लेकिन क्वेश्चन आता है कि इन दोनों में से भी ज्यादा फीजिबल कौन सा होगा? अरे भाई यहाँ पे इन्वर्जन नहीं हो रहा है, यहाँ पे रिटेंशन हो रहा है, यहाँ पे इन्वर्जन हो रहा है, तो वो डिपेंड करता है कि आपको कौन सा प्रोडक्ट चाहिए, उसके हिसाब से आप लोग इन दोनों में से चुन सकते हो कि आपको कौन सा reaction करवाना है, कौन सा reaction करवाना है। ठीक है, आगे मजा नहीं आया। अच्छा, अब ऑब्वियस सी बात है कि सॉल्वेंट क्या यूज होंगे, मतलब PX3 के साथ क्या सॉल्वेंट्स यूज हो सकते हैं। सिंस SN, देखो अब सारी SN2 की प्रॉपर्टीज वापस छप जाएंगी यहाँ पे, तो सिंस SN2 reaction हो रहा है, जैसे पिछले पेज पर आ जाते हैं, SN2 reaction हो रहा है, SN2 हो रहा है, तो जो सॉल्वेंट्स होंगे वो हमारे पास हो जाएंगे एप्रोटिक सॉल्वेंट्स। और एप्रोटिक सॉल्वेंट्स क्या क्या हो सकते हैं, जैसे DMF या DMSO। और क्या क्या एग्जांपल्स आते हैं आपके दिमाग में? डाइमिथाइल फॉर्मामाइड हो गया, DMSO हो गया, हाँ एसीटोन द मोस्ट, जैसे NaI एसीटोन याद है ना, फिंकलस्टीन reaction, या साथ में ET2O, जैसे Na ET2O Wurtz reaction के टाइम पे, और भी बहुत सारे सॉल्वेंट्स हो सकते हैं। ठीक है, CCl4, बहुत सारे। ठीक है, अभी के लिए इतना काफी है। तो सेम प्रॉपर्टीज ऑफ SN2 यहाँ पे फॉलो हो जाएंगे।
आए फिर Advanced का पहले क्वेश्चन कर लेते हैं, फिर हमारे क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं। पहले क्वेश्चन करके, और वो भी रिसेंट क्वेश्चन है, रिसेंट अच्छा क्वेश्चन, अच्छे साल का, केमिस्ट्री का बेस्ट साल था वो JEE Advanced 2018, Advanced के पॉइंट ऑफ व्यू से। ट्राई करिए इसको अभी जल्दी से जल्दी, पॉज करो अभी, पॉज करो स्क्रीन को, अभी करो पॉज, ट्राई करो। सिंगल करेक्ट JEE Advanced 2018 का ये क्वेश्चन है, रिसेंट क्वेश्चन है, रिसेंट फ्रेश फ्रेश क्वेश्चन है, ट्राई करिए, ट्राई करिए, ठीक है। डिस्कस करूं मैं, ट्राई करना पॉज करके भाई, ट्राई करना पॉज करके, बहुत ही मज़ेदार कॉन्फिडेंस बूस्टिंग क्वेश्चन। अभी तक तो हमारे क्वेश्चंस हम आए भी नहीं, फिर भी आपको पहला क्वेश्चन ही हमने Advanced का दे दिया। अच्छा आइए ध्यान से देखिए, सबसे पहले हो क्या रहा है, क्या आपने सही आंसर निकाला ही नहीं, देखना ध्यान से हो क्या रहा है वो समझते। P B R three E T two, S N two हो रहा है मेरे भाई, एस एन टू हो रहा है या नहीं हो रहा है? N A I, acetone, Finkelstein reaction, named reaction, S N two reaction, N A N three मतलब N A plus N three minus one, ये क्या है? डी एम एफ, तो ये भी मेरे भाई एस एन टू ही है। तो तीनों रिएक्शंस आपके पास एस एन टू हो रहे हैं। इसका मतलब अगर मैं यहां तक पहुंच रहा हूं, इनिशियल क्या होना चाहिए वो समझ, क्या आपको समझ आ रहा है? इनिशियल मॉलिक्यूल में अल्कोहल होनी चाहिए, नहीं भी आ रहा है तो वो आपको दिख ही रहा है, ठीक है। <laughs> ये तो आपका एनसीईआरटी लेवल चीज है ना, कोई हाईफाई चीज थोड़ी है। अब जो अल्कोहल है उसकी कॉन्फ़िगरेशन हमें डिसाइड करनी है कि क्या होनी चाहिए, ठीक है। तो डी एंड सी तो पहले ही फर्जी हो गए, बिकॉज वो तो पहले उल्टे मॉलिक्यूल प्रेजेंट हैं, ठीक है, तो वहां पे वो तो आइडेंटिकल नहीं है, मिरर इमेजेस हो जाएंगे। यहाँ पे क्या होगा वो समझते हैं। इनैंशियोमेरिकली प्योर भी दिया गया है, मतलब सिर्फ यही आइसोमर बन के आ रहा है, इनैंशियोमर बन के आ रहा है। तो अगर ये डैश पे है तो थर्ड स्टेप से पहले ये कौन सी पोजीशन पे होगा? थर्ड स्टेप से पहले ये होगा वेज पोजीशन पे, उससे पहले डैश पोजीशन पे, उससे पहले वेज पोजीशन पे। क्या आपको ये समझ आ रहा है नहीं आ रहा है क्या हो रहा है? एंड सिंस तीन बार हो रहा है, इसका मतलब क्या है कि फाइनली वो हमारे पास प्रेजेंट हो जाएगा। जैसे डब्ल्यू दिख रहा है ना, वेज पोजीशन। वेरीफाई करना चाहो तो डायरेक्टली आप दोनों लेके स्टार्ट भी कर सकते हो। जैसे इसमें देखना, पहला इन्वर्जन हुआ तो ये डैश पे आया जब हमने नंबर वन लिया, फिर नंबर टू किया तब डैश, पे आया, वेज पे आया, फिर नंबर थ्री किया, एन एन थ्री वाला जो है डैश। लो भाई, अगर आपको ऐसे नहीं सॉल्व करना है तो ब्रूट फोर्स से भी आप सॉल्व कर सकते हो, जैसे मैंने आपको दिखा दिया। ऑप्शन नंबर बी अगर सही किया है तो बताना है कमेंट सेक्शन में सही हुआ है या नहीं। क्या अच्छा क्वेश्चन था ये, बिकॉज सबसे बेस्ट साल का ये क्वेश्चन है, दैट इज JEE Advanced 2018, जो सबसे बेस्ट एडवांस माना जाता है। ठीक है, अच्छा आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। अच्छा हाँ, अब एक मुझे डाउट याद आया जो मेरे से एक पूछा गया था क्लास के टाइम पे, वो बताना चाहता हूँ, तो ध्यान से देखना भाई, कि mechanism में ही डाउट आया था। वो डाउट ये था कि फॉस्फोरस के पास वेकेंट ऑर्बिटल तो हमें समझ आ रहा है कि है, लेकिन वो वेकेंट ऑर्बिटल कौन सा है? क्या वो डी ऑर्बिटल है, कुछ और है? अरे भाई सिग्मा वी स्टार कैसे भूल जाते हो, सिग्मा वी स्टार है ना, बिकॉज लोन पेयर भी तो प्रेजेंट है, तो vacant orbital sigma V star मतलब ए बी एम ओ पे हमला हो रहा है, एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल पे हमला हो रहा है। ठीक है, सेम चीज आपके पास इधर भी हो रही है, इधर भी हो रही है, बनाना इधर भी हो रही है, एंड यहाँ पे आपके पास लोन पेयर प्रेजेंट हो रही है। ये तो सिंपल है ना, सिग्मा वी स्टार पे हमारे पास हमला हो रहा है। लिख लीजिए भाई पॉज करके, लिख लीजिए इसको पॉज करके, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। तो देख लो, <laughs> मैंने आपको अपने क्वेश्चन कराने से पहले JEE Advanced का पीवाईक्यू करवा दिया, रिसेंट वाला, फ्रेश। ओके, तो इसमें मैंने आपको स्टेटमेंट्स ऐड करवा देता हूँ, आप थ्योरी थ्योरी ऐड कर लीजिए, थ्योरी ऐड कर लीजिए नोट्स में। Number one, number one, PX3 and PX5, PX3 and PX5 follow the SN2 reaction mechanism. Follow the SN2 reaction mechanism. SN2 reaction mechanism. Second लिखिए, second point, we use aprotic solvents. We use aprotic solvents. Example DMF, DMSO, acetone, etc. Example DMF, DMSO, acetone, ET2O, सब जो SN2 के टाइम पढ़ चुके हैं। थर्ड पॉइंट लिखिए, Walden inversion occurs, Walden inversion occurs, Walden inversion occurs, ठीक है। अब जो एक one of the most skipped points जो हैं, तो यहाँ पे डाउट आता भी है कि ये तो हमें समझ आ रहा है कि एस एन टू है तो रूम टेम्परेचर पे होगा, बिल्कुल सही बात है, एस एन टू रूम टेम्परेचर पे ही होता है, ठीक है। तो फिर ड्राइविंग फोर्स क्या है इस reaction? Driving force, driving force ये है कि हम लोग पी डबल बॉन्ड ओ बना पा रहे हैं। मैंने आपको बताया ना, ऑक्सीजन एंड फास्फोरस का हमेशा चक्कर चला रहता है पूरे ऑर्गेनिक में। तो फास्फोरस हमेशा ऑक्सीजन को ढूंढता रहता है, ऑक्सीजन हमेशा फास्फोरस को ढूंढता रहता है। अब मैंने इनको इतनी अच्छी तरह ढूंढा कि मेरे भाई पी डबल बॉन्ड ओ बना दिया, तो बिल्कुल कस के बैठे अच्छी तरह बॉन्ड बना के, ठीक है। तो वही ड्राइविंग फोर्स है। लिखिए, the formation of the formation of the formation of P double bond O, P double bond O is the driving force. The formation of the P double bond O is the driving force, is the driving force, driving. मजेदार, समझ आ गया। अब चलते हैं आगे questions के ऊपर। questions के ऊपर नंबर एफ हुआ था अभी, नंबर ई के ऊपर आते हैं। अब देखो, आपको दिया गया है ईथर, आपको दिया गया है ईथर। अब एक चीज समझनी पड़ेगी, बिल्कुल शॉर्टकट में बताऊं, जैसे जो जो चीज ऑक्सीजन से अटैच है वहां पे एक एक क्लोरीन लगा दीजिए, ठीक है, वो आपके पास हो गया शॉर्टकट। अगर मैं लॉजिकल तरीके के ऊपर आऊं तो वो अगर हम समझना चाहें तो वो क्या हो रहा है, ध्यान से देखना, मैं दो तीन बार ही दिखाऊंगा और बिकॉज सेम ही लॉजिक हर जगह यूज होगा, बिकॉज फंक्शनल ग्रुप बदल, बस हम बदलेंगे लेकिन mechanism अप्रोक्सीमेटली सेम रहेगा। तो R one O R two plus P C L C L C L C L, एक क्लोरीन निकल गया, ठीक है, वो सी एल माइनस आया और उसने हमला किया जोरदार, बिल्कुल जोर से हमला किया। तो भाई तूने मेरे ऊपर कैसे किया, मैं तेरे ऊपर करूंगा, बस वो हुआ। तो यहां से आपके पास क्या बन गया, सी एल आर वन, आ गया समझ क्या हो रहा है, एंड साथ में बन के आ जाएगा R two O P C L C L C L. अब उसके बाद फर्दर क्या हुआ, यहां पे दूसरा सी एल निकला और उसने हमला कर दिया इसके ऊपर, ना, तो जो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी निकली कोई वापस आ गई, तो यहाँ से हमारे पास बन जाएगा सी एल आर टू। तो भाई सिंपल सा है ये, क्या करना है, ठीक है। तो ईथर की प्रेजेंस में अगर मैं समरी लिखना चाहूँ, ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स में बन रहा है C L R one C L R two, मतलब इन्वर्जन के बाद। समझ आ गया? पॉज करके लिख लेना। आगे चलते हैं, एसिड प्लस PCl5, वही सेम mechanism, वही सेम mechanism. तो ज-, जो OH है वो हमारे पास बन जाएगा R one C double bond O, R one C double bond O C L. है, है इसमें इंटरेस्टिंग चीज आएंगे आएंगे, होल्ड रखिए, पॉज करके लिख लेना। नंबर आई आपको दिया गया है एक एस्टर, हमारे पास दिया गया है एस्टर और पूछा गया है कि क्या प्रोडक्ट बनेगा। करिए ट्राई, क्या मैं डायरेक्टली कर सकता हूँ? सेम फंडा हमारे पास यूज हो जाएगा। चलो डायरेक्टली नहीं करते, mechanism से कर लेते हैं। एस्टर से पहले, चलो ठीक है, चलो पहले एस्टर ही कर लेते हैं, फिर एल्डिहाइड कीटोन पे आएंगे। ओके, यहाँ पे क्या हो जाएगा, वही सेम चीज, देखना समझना मैंने आपको क्या बोला है कि जो कार्बन ऑक्सीजन से अटैच्ड है उस पर एक Cl, जो कार्बन ऑक्सीजन के साथ अटैच्ड है उसके ऊपर एक Cl। तो आपको ये तो समझ आ रहा है डायरेक्टली अगर मैं करूं कि ये बनेगा एंड साथ में R2 की साइड से ये बनेगा, ये तो सभी को समझ आ रहा है ना। अटैच्ड है तो Cl डाला, अटैच्ड है तो Cl डाला, लेकिन शॉर्टकट ये हो गया समझने के लिए। ऑब्वियसली बात है वो mechanism नहीं है। mechanism में क्या होगा, सेम इसके वेकेंट ऑर्बिटल के ऊपर लोन पेयर ने हमला किया तो यहाँ पे बन जाएगा R one C double bond O O R two, एक Cl निकल गया पहले ही हमारा, तो PCl4। अब जो Cl निकला है वही सेम चीज बदला लेने के लिए आएगा, हमला करेगा, ऊपर किया इधर से इधर, तो यहां से हमारे पास बन जाएगा R2Cl एंड साथ में कार्बोक्सिलिक एसिड। अब वो जो कार्बोक्सिलिक, चलो लिख देते हैं, अब वो जो कार्बोक्सिलिक एसिड है वो सेम reaction करेगा जैसे पिछले पेज में हुआ था। तो फाइनली हम लोग इधर पहुंच, लिख लीजिए पॉज करके। नंबर जे पे आइए, एनहाइड्राइड, शॉर्टकट समझ आ गया, तो तोड़ेंगे, जस्ट जो अटैच्ड है डाल दिया, तोड़ेंगे जो अटैच्ड है डाल दिया, बिकॉज फंडा वही है ना कि जिसके साथ अटैच्ड है फॉस्फोरस की हाई एफिनिटी है, ठीक है, तो जो प्रोडक्ट बनेगा अगर मैं डायरेक्टली बनाना चाहूँ अब, बिकॉज सेम फंडा है ना, ने हमला किया वेकेंट ऑर्बिटल, कोई से, same sigma V star repeat, जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाए। क्लियर है सभी को? सिंपल है ना बहुत टॉपिक, कुछ भी नई चीज नहीं है इसमें, फ्रेश नहीं है।
तो फ्रेश आएगा जब हम लोग इन्वॉल्व करेंगे, वहां पे हम पहुंच रहे हैं। ओके, नंबर के, अब यहाँ पे लगता है कि नो reaction होगा, लेकिन आप एक चीज मिस कर रहे हो कि अगर मैं इसको ऐसा लिख दूं तो अब समझ आ रहा है, because at the end of the day है तो यही, एक कार्बन के ऊपर दो OH है, तो डिहाइड्रेशन होके वो हमारे पास वो कार्बोनाइल ही बनाना चाहता है जो ऊपर है। तो यहाँ पे जो दोनों OH है उसको मैं रिप्लेस कर दूंगा, तो हमारे पास बन के आ जाएगा ये जेम डाइहलाइड बन के आ जाएगा। अच्छा, आप बोलोगे mechanism क्या है इसका? सेम mechanism वेकेंट ऑर्बिटल के ऊपर। अब चलते, लिख लेना पॉज करके। अब ऑब्वियसली कीटोन में भी सेम चीज हो जाएगी, कोई दो राय नहीं है। यहाँ पे भी हमारे पास जेम डाइहलाइड बन के आ जाएगा, पॉज करके लिख लीजिए। अब इसके ऊपर आने से पहले जो मेरा क्वेश्चन है, जो अब आपको डाउट आ भी रहा होगा मुझे पता है, है ये, जब मैंने आपको एल्डिहाइड, एल्डिहाइड कीटोन करवाया उसके बाद ये डाउट आ रहा होगा कि भाई ये में क्या होगा, में ये बन जाएगा ना R C L C L C L, ये बन जाएगा, बिकॉज वही सेम चीज गलत है। इसमें हो जाएगा नो reaction. क्या हो जाएगा भाई साहब? No reaction. अब बोलोगे कैसे, अरे ये क्या हो गया सडनली, समझाइए इसमें क्या हो रहा है एक बार ढंग से, बिल्कुल बिल्कुल समझिए। देखो भाई साहब होगा क्या, जो PCl5 है वो एक इलेक्ट्रोफाइल है, बिकॉज फॉस्फोरस के वेकेंट ऑर्बिटल के ऊपर हम लोग हमला कर रहे हैं, है ना, इंटरेस्टिंग। एंड ये जो चीज है ये भी तो एक इलेक्ट्रोफाइल है, ये भी तो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, तो दोनों के दोनों जब इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट हैं तो वो एक दूसरे के साथ इंटरेक्शन क्यों करेंगे? तो एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से अभी तक ऐसा क्वेश्चन नहीं आया है। तो यहाँ पे नो reaction होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, स्टार मार्क करके लिखना नोट्स में अपनी लैंग्वेज में कैसा क्यों हो रहा है, एंड मिस नहीं करना है। अब आगे चलते हैं पर एन के ऊपर। तो हमारे पास दिया गया है साइक्लिक ईथर और हमसे पूछा गया है कि क्या प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है, समझते हैं फिर तो होगा क्या वो समझते हैं। तो कभी-कभी आपको समझ नहीं आएगा होने क्या वाला है, जैसे यहाँ पे तो ये तो समझ आ गया कि प्रोडक्ट तो आप लोग सही बना लोगे।
ठीक है, लेकिन दिक्कत कहाँ आएगी, अगले क्वेश्चन पे चलता तब आपको दिक्कत समझ आएगी। ये अब खेल स्टार्ट। अब हमारे पास आपको mechanism का इंपॉर्टेंस समझ आएगा, बिकॉज अभी तक जो भी क्वेश्चंस थे एंड जो मैक्सिमम जो पी वाई मैक्सिमम के सारे ही जो पी वाई क्यूज हैं उसमें आपको स्टीरियो में कभी इन्वॉल्व ही नहीं किया गया, मतलब इस प्रकार के स्टीरियो में इन्वॉल्व ही नहीं किया गया है। फिर कैसे सोचेंगे क्या होना चाहिए, बिल्कुल ध्यान से देखना, लिखना मत। अगर मैं बात करता हूं इस कंपाउंड के बारे में तो क्या होगा, सबसे प-, इसलिए बोलता हूं mechanism हमेशा ही आना चाहिए, चाहे आप mechanism यूज करो ना करो, लेकिन आना जरूर चाहिए, मतलब डिराइव करने आना चाहिए खुद से। ये है, यहाँ पे ये है, यहाँ पे ये है, ऐसे हमला हुआ, ये बना होगा। अच्छा, क्या आपको समझ आ रहा है कि इनिशियल कंपाउंड मीजो है, इनिशियल कंपाउंड मीजो है, दो कायरल सेंटर है ना, एंड सिमिलरली अभी भी ये मीजो ही है, ये अभी भी मीजो ही है ना, कोई फर्क नहीं पड़ा उससे। अब Cl माइनस आएगा, बिकॉज जो Cl माइनस अभी निकला जब हमने PCl5 के ऊपर हमला किया, वो अब हमला करेगा। अब वो कहाँ पे हमला करेगा, क्या लेफ्ट पे करेगा, राइट पे करेगा, दोनों ही आइडेंटिकल है, समझ आ रहा है ना, बिकॉज दोनों की 50-50% प्रोबेबिलिटी है हमला अपने ऊपर करवाने की। तो फॉर एग्जाम्पल उसने इसके ऊपर हमला किया इधर से इधर, तो क्या बन जाएगा, O P C L four methyl, यहाँ पे Cl एंड यहाँ पे, इस प्रकार से हमारे पास एक सिंपल सी, सिंपल सी रिंग ओपनिंग हुई। अब डाउट होगा कि भाई दूसरी तरफ भी तो हो सकता था, बिल्कुल हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है, करवा दीजिए। तो अगर मैं दूसरी तरफ करवाता हूं तो कुछ लोगों को डाउट होगा यार, भाई इन्वर्जन क्यों नहीं हुआ? अरे भाई इन्वर्जन हो रहा है, इन्वर्जन हो तो रहा है, आर एंड एस कैलकुलेट करो, आर एंड एस ढूंढोगे आपको पता चलेगा इन्वर्जन हो चुका है, बस दिखाया ही नहीं गया, ठीक है। ओके, जब मैंने यहाँ पे हमला किया तो क्या हो जाएगा, तो हमारे पास ऐसा ये इधर, ये ऐसा फाइल ओ पी सी, दोनों सेम है, बस दिखने में अलग है लेकिन दोनों है तो सेम। अब उसके बाद क्या होगा वो समझते हैं, ध्यान से देखना। O P C L four leaving group है, anti bonding molecular orbital, anti bonding molecular orbital, internal nucleophile है तो बाहर से न्यूक्लियोफाइल नहीं आना चाहेगा, हजार बार बताया गया है intramolecular reactions are faster than intermolecular reaction. बस हमला हो गया, हमला हो गया, इसको निकल गया, इसको लेके निकल गया। तो बनेगा क्या, उस पर आते हैं। तो हमें दिखाई दे रहा है कि एक एनसीसी बनने वाला है। आ रहा है समझ नहीं आ रहा है? एक एनसीसी बनने, क्या बनने वाला है? एनसीसी बनने वाला है। और जैसे ये एनसीसी बन गया, फिर इसकी ओपनिंग के टाइम पे Cl माइनस आया, कहीं से भी हमला करवा दो, अब मैं वो नहीं करूंगा कि इधर से भी उधर से भी, आपको समझ आना चाहिए। तो क्या बनेगा अगर मैं फिशर में बनाना चाहूं, बिकॉज वेज डैश में इतना क्लैरिटी नहीं होगी इसमें, एक ये बनेगा, बनेगा नहीं बनेगा? दोनों Cl एक दूसरे के ऑपोजिट होने चाहिए, एंटी एडिशन होता है ना। एंड साथ में अगर मैं लेफ्ट हैंड साइड से करवाता हूं तो हमारे पास ये बन जाएगा। आगे समझ नहीं आया? तो यहां पे एक रेजमिक मिक्सचर बन रहा है। क्या बन रहा है? रेजमिक मिक्सचर बन रहा है, रेजमिक मिक्सचर बन रहा है। ठीक है, समझ आ गया। देखो स्टीरियो को इन्वॉल्व करते ही हमारे पास इंटरेस्टिंग चीजें यहाँ पे होने लग रही हैं। अभी तक ये ऐसे क्वेश्चंस नहीं आए हैं असली एग्जाम में, तैयार रहना है इनके लिए। अब देखो थोड़ा सा दिमाग लगाओ। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको ये दूं, देखो आपको शॉर्ट में समझाऊं मैं, शॉर्ट में, शॉर्ट में, तो क्या हुआ यहाँ पे, मीजो से हम रेजमिक मिक्सचर पे गए, मतलब इनैंशियोमर पे गए। तो अगर मेरे पास सिंगल इनैंशियोमर दिया होगा तो क्या आप लोग डिराइव करके यहां तक पहुंच सकते हो होमवर्क के लिए? इस क्वेश्चन में थोड़ा कॉमन सेंस लगाओ तो मीजो तक पहुंच जाएंगे। आ रहा समझ नहीं आ रहा मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? ठीक है, थोड़ा कॉमन सेंस लगाओगे तो आप डायरेक्टली भी पहुंच सकते हो इसके अंदर, डायरेक्टली भी पहुंच सकते हो। नंबर पी हो गया। अब नंबर क्यू, नंबर क्यू पहले ये करवा देते हैं ताकि और थोड़ा स्टीरियो वाली चीज़ें क्लियर हो जाए। ट्राई करिए इस क्वेश्चन को। PBr3, PBr5, SOBr2 pyridine, यहाँ पे क्या होता है? इन्वर्जन, SN2। यहाँ पे जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा। जब हमारे पास SOCl2 है तब हमारे पास SNI हो जाएगा। नो इन्वर्जन, ओनली रिटेंशन। इसमें क्या होगा? इसमें कटायन बनेगा ना, सब बताने की जरूरत नहीं है। कटायन बना, उसके ऊपर हमला हुआ, लेफ्ट राइट दोनों से हो सकता है, तो वहां पे आपके पास एक रेजमिक मिक्सचर बन के आ जाएगा। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? ना सिंपल, बिल्कुल सिंपल। लिख लीजिए जल्दी से, लिख लीजिए जल्दी से पॉज करके। नंबर आर, यहाँ पे दो स्टीरियोकेमिकल सेंटर्स आपको दिए गए हैं, PCl3 DMSO, PCl5 DMF, SOCl2 pyridine, SOCl2। सबसे पहले मैं A, B and C की अगर बात कर लूं तो क्या तीनों में SN2 हो रहा है, नहीं हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। तो तीनों में सेम प्रोडक्ट हमारे पास बनना चाहिए, तो वो क्या बन जाएगा, बनाऊं मैं ध्यान से, तो यहाँ पे H लग जाएगा, वेयर एज यहाँ पे Cl। क्या सभी को समझ आ रहा है कि A B C होना चाहिए इन्वर्जन के बाद? D की अगर मैं बात करता हूं तो D वाले में हो जाएगा रिटेंशन, क्या हो जाएगा? टेंशन, तो ये बन के आ जाएगा नंबर D। है ना सिंपल, बहुत सिंपल। आगे चलते हैं नंबर S, नंबर S, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो अगर आप ये सोच रहे हो, बिल्कुल सही सोच रहे हो, पहली बात भाई सी डबल बॉन्ड ओ को ओ एच ओ एच लिख के हम लोग सी एल सी एल लगाएंगे, बिल्कुल सही बात है, वो सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर है। अच्छा पहली बात पी टू ओ फाइव क्या होता है वो साइड में बताता हूँ। पी टू ओ फाइव ऐसे नहीं समझ आ रहा होगा, आपने सुना होगा इसका डाइमर पी फोर ओ टेन, ये सुना है इनऑर्गेनिक में, वेरी पॉपुलर। क्या होते हैं? डिहाइड्रेटिंग एजेंट। क्या होते हैं मेरे भाई? डिहाइड्रेटिंग एजेंट। अब आप बोलोगे भाई डिहाइड्रेशन कैसे होगा समझाइए। तो यार देखो सी डबल बॉन्ड ओ को मैं कैसे लिख सकता हूँ? ओ एच एंड ओ एच, ये बन गया, ये बन गया। डिहाइड्रेटिंग एजेंट मतलब पानी निकालने का है, तो साइनाइड बन गया। तो ये तो हमें समझ आ गई क्या हो रहा है। अब PCl5 में क्या हो रहा है या PCl3 में क्या हो रहा है वो समझने की कोशिश। ये है तो क्या हो जाएगा? HCl leaving group, HCl। ये सोचने का तरीका, लेकिन एक्चुअल में क्या होता है कि लोन पेयर को लेके निकल, बिकॉज लीविंग ग्रुप भी है, साथ में कोई नेगेटिव चार्ज है, लोन पेयर भी तो लेके निकलना चाहता है। तो एक्चुअली जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो साइनाइड बनता है। This is not the final product, ठीक है। Cyanide is the final product formed in this case. And साथ में अगर मैं इनऑर्गेनिक प्रोडक्ट की भी बात कर लूँ तो HCl etcetera। समझ आ रहा है? तो अभी तक हमें दो ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मिले हैं, दो ही अच्छे लेवल के क्वेश्चन मिले हैं जो फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बनेंगे। एक है acyl halide, C double bond और Cl वाला जो एग्जांपल था, एक हमारे पास है अमाइड्स। आ रहा है समझ? तो इन दोनों को मैं एक्सपेक्ट भी कर रहा हूं कि फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये ज़रूर आपसे पूछे जा सकते हैं कि क्या हो रहा है। अब आगे चलते हैं, नंबर एस हो गया।
S. Number T पे आइए, नंबर टी करिए ट्राई। अब मैं आपसे पूछना चाहूँ, क्या बिना सॉल्व किए जज कर सकते हो कि प्रोडक्ट क्या होना चाहिए? कर सकते हो ना? अब कैसे? देखो मीजो था, हमने पूरा सॉल्व किया और रेसमिक मिक्सचर पे पहुंचे। क्या मैं यहाँ पे भी वो सेम चीज नहीं कर सकता हूँ? मीजो ही तो है ये। कितना सिंपल हो गया अब एक बार डिराइव करके। मीजो है तो फाइनल प्रोडक्ट हमारे पास बनेगा वो एक रेसमिक मिक्सचर बनके, सिमेट्रिकल आइसोमर्स नहीं है, ध्यान से आइडेंटिकल। पॉज करके लिख लीजिए। आगे चलते हैं। नंबर टी, PCl5 दिया गया है, साथ में एनहाइड्राइड दिया गया है। शॉर्टकट से कर लें, जो अटैच्ड है ऑक्सीजन से उसको तोड़ के वहां पे लगाने का है, ये बनेगा, साथ में ये बनेगा, as simple as that. Okay, number U क्या होगा भाई? तोड़ा, लगाया, नीचे वाले में OH बल बनेगा, OH को कन्वर्ट किया, L बनेगा। तो U। नंबर V देखिए ध्यान से, अब यहाँ पे SF4, भाई यहाँ पे भी एग्जैक्ट सेम mechanism होने वाला है, एग्जैक्ट सेम mechanism. आप बोलोगे कैसे? बिकॉज भाई साहब जो फॉस्फोरस है उसके पास भी वेकेंट ऑर्बिटल है, तो सल्फर है वो भी तो सेम है ना, उसके पास भी वेकेंट ऑर्बिटल है, तो सेम mechanism के द्वारा OH OH को आप जैसे मेंटली, एक्चुअल में ये हो रहा है, इसके वेकेंट ऑर्बिटल के ऊपर हमला, जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो सेम जेम डाई हैलाइड बन के आ जाएगा, एज सिंपल एज दैट। ठीक है, पॉज करके लिख लीजिए। तो SF4 हो, SF6 हो, इन सब में अटकना नहीं है, ये सब के सब सेम ही काम करते हैं, सेम काम करते हैं, सेम। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, भयंकर इग्नोर्ड, भयंकर इंपॉर्टेंट। ठीक है, number W, number W, PCl3, PCl5, SOCl2 pyridine. अगर मैं A, B and D की बात करूं तो क्या हो जाएगा? SN2, मतलब इन्वर्जन, मतलब इन्वर्जन ये बनेगा। अगर मैं SOCl2 की बात करूं तो रिटेंशन, तो रिटेंशन, तो नंबर सी ये हो गया। अगर मैं बात करूं इसकी तो वहां पे क्या होगा, both possible, let me say A plus C, racemic mixture, मतलब ये भी बन रहा है वो भी बन रहा है, सही है ना? आ रहा है समझ वेरियस प्रकार के हेलोजनेशंस कैसे काम कर रहे हैं। तो इसी के साथ हमारा ये वाला लेक्चर एंड होता है। प्लीज़ मेक श्योर आप वीडियो को लाइक कर देना, साथ में जो Homework क्वेश्चन है उसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताना, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। ऑल द बेस्ट एवरीवन, जय हिंद।